हे गाईज जब हमारे हेल्थ की बात आती है तो एक हेल्दी डिली रूटीन जो की सिंपल और एफिक्टिव भी हो हेल्दी रूटीन हमारे ब्रेंड और हमारे बॉड़ी के लिए बेस्ट होता है और जिससे फॉलो करके हम लोग हेल्दी एक लाइफस्टाइल एचीब करते हैं सुभा उठते ही मैं अपना बेड को क्लीन करती हूँ इससे मुझे बहुत ज़्यादा पॉड़ैक्टिव और एनरजेटिक फिल होता है उसके बाद मैं आगे का रूटीन को फॉलो करती हूँ मॉर्णिंग में उठना ही मेरे लिए सेल्फ केर का फर्स्ट इस्टेप है चारकोल तुटपेस मुझे बहुत अच्छा लगा इसलिए इसको मैंने सेकेंड टाइम भी पर्चेस किया आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ सेयर करूंगी कैसे मैं अपना mental and physical health को बैलेंस करके productive और motivate रहने की कोशिज करती हूँ देखा जाए तो बहुत simple भी है और कोई भी fancy चीज नहीं है तो आप आराम से घर पे ही comfort में रहे के follow कर सकते हो सुबा सुबा मैं bullet coffee जब से मैंने पीना सुरू किया है huge difference मुझे नजर आया है अपने body पे तो अब तो मैं इसको पीने वाली हूँ कभी-कभी break लेती हूँ जब detox करना होता है जो detox juice पी लेती हूँ otherwise तो मैं bullet coffee अभी अपना routine पे अच्छे से follow कर रही हूँ इससे कोई फरक नहीं पड़ता है कि life में आप कितने busy हो या फिर कैसे भी दिन हो मुझे पता है मैंने अपना first morning hour अपने आप में इन्विस्ट किया है यही है मेरा self-care हाली में जो मैंने कटन लगाया था उसमें ग्याप था तो मैंने दूसरा order दिया था आज मुझे मिल गिया है और इसका design मुझे बहुत पसंद है बचपन में न मैं mirror के समने ऐसी ही लहेंगा बना के मम्मी का साड़ी या फिदुपट्टा से बहुत डांस करती थी तो वो सार और लगा दिया तो अच्छा भी लग रहा है और थोरा सा भारा भारा लग रहा तो जो ग्याप था वो ग्याप अब नहीं दिख रहा है घर चाहे कैसा भी हो छोटा हो बड़ा हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है घर को हमेशा डेकुरोट करके रखो हमेशा थोड़ा सा अगनाइस करके रखो उससे आपका मूट भी बहुत अच्छा होता है और सजबोलू तो घर पे रहने का भी दिल करता है और आप अगर पोड़ेक्टिव फिल करते हो अपने घर को देखे तो ये भी एक सेल्फ केर में ही आता है और मैं अपने फ्रीडम को बहुत इंजाई करती हूँ किसी से कोई मतलबी नहीं है अकेला रहो मस्त रहो सुबह से ही बहुत ज़़ा बारी सोरी है सुबह का चार बज़े से बारी सोरी है अभी तक भी वह समठीक नहीं हुआ पर जीम तो जाना है तो चलो जीम के लिए रेडी होते हैं healthy and powerful routine without workout incomplete जो लोग जीम नहीं जाते हैं वो लोग कभी नहीं समझ पाएंगे ये सिर्फ वो प्लेस नहीं है जहां पे आप अपना body बठाने आते हो this place change my life ये आपको discipline सिखाती है डिप्रेशन हो stress हो या फिर anxiety हो जीम में enter करते ही पीछे सब को छूर जाता है जीम enter करते ही आप एक happy mood में आ जाते हो बहुत light fit होता है और देट से 2 घंटा जब walk out होता है आप खुद को देते हो खुद को invest करते हो और बहुत ही light और बहुत ही energetic और खुद पे confident सिखाती है तो walk out सब को करना चाहिए अगर जीम में walk out नहीं कर पा रहे हो पर जीम बला आप लोग को body चाहिए तो ये भी मुझे comment क करके बताना तो मैं कुछ ऐसा dumbbell purchase करूंगी और आपको घर पे ही कैसे walk out करके जीम में जो एक tone body achieve कर सकते हो घर पे भी achieve कर सकते हो वो भी मैं share करूंगी तो मुझे comment करके बताना कि मुझे dumbbell लेना चाहिए आप लोग के लिए कि नहीं जीम से मैं जल्दी ही घर आ गई क्योंकि जोर से बारिस हो रही है वाटो मिले ना मिले और अटो से आई तो मैं ज्यादा भीगी भी नहीं थोड़ा सा मैं भीग गई थी पर मैंने change कर लिया और मौसम तो साइर ऐसे ही रहने वाला है और sunlight भी नहीं है बट मैं इसी में ही suit करूंगी मुझे rain light यूज करने में बहुत असकती लगते हैं पता नहीं क्यों और मुझे बहुत भूग भी लग गई थी तो मैं अपने लिए बनाड़ी उत्तपम उत्तपम मुझे बहुत ज़दा अच्छा लगता है और बारीस भी हो रही है कि तो सोचा उसके साथ चाई ले ले लिती हूं वैसे ग्रीन चेटनी वे क्लिए करती हूं कि मंत में मैं लन एक बार करती हूं 15 दिम्ए थोड़ा और बीप कलाई छी अगरिती चेट योगर्य कम्लम psychology at 0612-1ृ तो ऎपने लीए सब्सक्राइबर पर देखना कूछ भी नहीं लगा रहे हो फिर भी आपकर इसकी डूल दिखता एपक की इसकी नहीं हो डेंडर फो जाता है आपको पता ही नी चलते है रीजन क्या है तो रीजन होता है घर बैठे बैठे भी बहुत सारा प्राब्लेम हो जाता है इतना पलीशन है जितना भी बंद करके रखो घर को आपके घर पे डस्ट आये गाई तो फानीचर जो है रोज जब किलीन करोगे तो चमकता है अगर दो चार दिन छोट दोगे तो गंदा हो जाता है सेम सीच्वेशन हमारे स्कीन का भी है रोज उसको छोटू सा स्कीन क्यार फॉलो करोगे तो चमकेगा ग्लो देगा नहीं तो वो भी डल हो जाएगा मुझे आदत है बच्पन से ही क्लीन राइना और लग गई थी तो मैं अभी ले रही हूँ वाइटेमिन सी तो जाना चाहिए बॉडी में पूरा दिन में तो यहां पर क्यूवी में ले रही हूँ क्यूंकि फ्रीज में रखा हुआ था क्यूवी नैचरली हील करते है हमारे इसकीन को इसकीन में सन डैमेज से भी प्रोटेक क को केड़ी करता है तो में लगा रही हूँ चार कोड पी लॉप मार्क जो मेरा बहुत ज़ादा फेवरीट है क्यूंकि इससे बहुत अच्छे से डेटसेल बी रिमूव हो जाता और यह मेरा all time favorite है एक तो budget friendly है और नाजा ने इसको मैंने कितना tube यूज़ किया है जब मैं hostel में रहती थी तब से मैं use कर रही हूँ good vibes का product तो यह बहुत अच्छा है highly recommend करूंगी अगर लेना चाहो तो ले सकते हो और इसको मैं अच्छे से भी dry होने तूंगी good vibes का मैंने और दो पील ओफ मास मेंने लिया है golden और एक green कलर का वो में कभी लगा के आप लोग के साथ सेयर करोंगी कभी कभी हमरे life में ऐसा कोई आता है जो आपके soul को touch कर पाता है and you feel lighter, brighter and beautiful और ऐसे लोग blessing के तरह होते हैं और वो blessing आप खुद हो अपना soul को heal कर सकते हो जब आप खुद को importance दोगे, खुद को समझोगे, खुद का need को समझोगे हमेशा एक बात याद रखना, आप खुद को जितना अच्छे से समझ सकते हो, trust me, उतना अच्छे से दुनिया में कोई भी इंसान आपको नहीं समझ सकता है खुद के best friend जिस दिन आप बन जाओगे, आप खुद फिल करोगे कि वो इंसान से आप पहले क्यों नहीं मिले और वो इंसान आप खुदी तो हो, खुद अपने favorite बनो, उसके बाद देखोगी आपकी life कितनी healthy and कितनी happy हो जाती है और अपना healthy lifestyle में book read करना याड कर दो जब भी आप pillow mask लगाओ, हमेशा पूरा dry करना उससे क्या होगा, बहुत अच्छे से clean होता है जो dead cell white hairs remove करना होता है, वो अच्छे से remove होता है, नहीं तो वो ना अच्छे से remove नहीं होता है और अभी कितना easily मेरा face से निकल लिया है देख सकते हो और यह ना बहुत satisfaction देता है मेरे skin में जितना भी dead cell था और जो white hairs दा, nose पे वो कितना अच्छे से remove होआ है I think आप लोग देख पा रहे होंगे, मैं तो कोशिस कर रही हूं दिखाने के लिए पर light का थोड़ा सा issue है तो hopes हो कि आप लोग को देख पाए, यह बहुत अच्छे से remove कर देता है और skin भी बहुत sign भी करता है, बहुत smooth भी feel होता है skincare करने के लिए ज्यादा skincare product होना ज़रूर है नहीं है, बद जो product आपके पास हो वो product अच्छा हो और effective हो यह ज़रूरी है Quick skincare के साथ quick hair care भी तो होना चाहिए, तो hair care के लिए मैं यहाँ पे coconut oil अपने hair पे apply कर रही हूं आपको अगर अपने hair का product के लिए ज्यादा पैसा invest नहीं कर सकते हो, simple सा coconut oil लगाओ, उससे भी आपका hair बहुत healthy रहेगा Hair oil मैं नहाने से एक डिर गंटा पहले लगा लेती हूं, freeziness चला जाता है, dryness चला जाता है, hair healthy भी रहता है और जितना simple routine होगा आप follow करोगे consistency से उतना ही आपको अच्छा result मिलेगा अब मैं अपना lunch ready करूँगी, lunch पर मैं rice रोज नहीं लेती हूं, हफते में दो दिन रहती हूं, क्यों balance diet बहुत ज़्यादा important है, hormonal मुझे problem है तो यहाँ पर मैं healthy सा अभी में lunch बना रही हूं, जो बहुती ज़टपट से बन जाता है और high protein diet मैं हमेशा खाने पर add करके रखती हूं यह recipe बहुती simple सा है, पर details में अगर इस recipe आप लोग को चाहिए तो मुझे comment करके बताना मैं कभी आप लोग को अच्छे से details में समझा के मैं सिखा दूँगी, बहुती ज़टपट है, 10 minute में lunch रेडी हो जाता है नहाने के बाद मैंने on piece एक cotton का dress पहन लिया, बहुती light है और अच्छा और comfortable भी है और मुझे हाली में पता चला, catina का जो tint है, lip tint वो daily use कर सकते हैं, हाली में उनका एक story से मुझे पता चला और इसका ही दूसरा कुछ सेड में और एक बर purchase करूँगी, क्योंकि ये मुझे काफी अच्छा लगा, काफी hydrating है और बहुत long time तक lip को hydrate करता है healthy lifestyle के लिए healthy खाना भी बहुत चाथ है important है, हमारे present और हमारे future दोनों ही खाने के उपर ही survive करते है हम future में कैसे रहेंगे या फिर present में हम लोग कितना healthy है, ये हमारे food ही decide करते है, body में जितना अच्छा खाना जाएगा, जितना अच्छा हम लोग diet लेंगे, उतना अच्छे से हम लोग survive कर पाएंगे, without any medication जितना healthy और balanced meal हम लोग add करते हैं, अपने lifestyle में हमारे उतना improvement होता है, चाहे हो skin का quality हो, hair के quality हो, overall आपका body का health हो और जितना हो सके, healthy खाऊ और मैदा और sugar को अपने diet से दूर रखो हाली में हर जग अपे sale चर नहीं थी, तो कुछ product मैंने purchase किया है new, tinted sunscreen dot and kika and dot and kika makeup remove करने के लिए bomb है, first time use करेंगे और इसका smell बहुत अच्छा strawberry है, और naika से भी मैंने बहुत सारा चीज़े order किया है, और ये जो spray है, heat spray ना जाने कितना bottle खतम किया है एक तो budget friendly है और अच्छा भी है, क्यों blood dry करती हूँ, तब मैं इसको spray कर लेती हूँ और जो plum का oil है, vanilla बहुत ही popular oil है, तो मैंने छोटू bottle मैंने अभी order किया है, use करूंगी, result अच्छा होगा तो share करूंगी यहाँ पर मैं tipsy beauty का, जो face को contour करने के लिए जो आता है, वो मैं first time actually use करूंगी, तो मैंने इसका लिया है और इसका packaging तो देखो, कितना मस्त है, बहुत ही अच्छा मुझे packaging लगा और illegal का मैंने एक eyebrow pencil भी लिया, यह वाला box में मुझे लगा बहुत सारा product होगा, पर इसमें लिका सिप एक sour gel chemist का जो sour gel है, मैंने सुना है कि उससे dead cell remove होता है, बहुत ही अच्छा है, acne भी remove हो जाता है तो पहले मैं use करूँ, उसके बाद मैं आप लोग के साथ इसका result क्या है वो share करूँगी और मेरे पास बहुत सारा parcel है, जिसमें सारे कपड़े है, पता नहीं मैं आप लोग को इस वीडियो में सब कुस दिखा पाऊ, नहीं दिखा पाऊ तो जितना हो सा कि मैं दिखा देती हूँ, यह जो first product है, मेसो से मैंने कुर्टी white color का order दिया था और कितना अच्छा मुझे receive हुआ है, यह white वाला कुर्टा मेरे पास है, पर मेरे पास pink color का है, और मैंने मेंतरा से लिया है, और मेंतरा से मैंने जो price में लिया था, मेसो से पूरा मैंने हाप दाम पे लिया है, पर मेंतरा का quality हो जादा बेटर है, मेसो का quality ठीक ठाकी है, और जो दुपट्टा है, वो भी नेट का ही है, और दुपट्टा बहुत ज़्यदा soft नहीं है, थोड़ा सा कड़क जो material होता है, वो है, और नीचे का जो pant है lower, वो भी काफी अच्छा है, क्योंकि इसमें भी design है, यह पूरा मेंतरा का जो आर्टिकल है मेरे पास, वो pink color का मैंने इद पे लिया था, उसका ही यह copy है, पर उपिंग था, यह वाइट था, तो मैंने इसको भी ले लिया, और आज ही उसे मैंने अपने लिए एक अर्मानी का टी सेट मंगवाया था, सिर्फ जिम के लिए, क्योंकि जिम मैं थोड़ा सा comfortable और थोड़ा सा loose कपड़ा में पहानती मेरे पास है, पर मुझे इसका इकलार भी बहुत जद अच्छा लगा, तो मैंने ले लिया, और इसका material भी बहुत जद मुझे अच्छा लगा, वैसे क्रोकरी का, होम डेकर का, जितना भी item होता है, मेसो का, थोड़ा सा ढूनना पड़ता है, पर बहुत अच्छा quality का, और प आपने जन्नी में यही सिखी हो, आप कोई भी काम कर रहे हो personal growth और personal goals के लिए time ज़रूर निकालो, क्योंकि success होई है, जो आपको आपकी better version पर लेकर जाए, आज के वीडियो में मैं आप सब को यही message देना चाहूंगी, आप कितना भी busy हो, office, college, school, personal goal, personal growth, सब कुछ possible है, it's all about you आप खुद कितना passionate हो, अपने goals को लेके, so आज को जो वीडियो है, I hope आप लोगो अच्छी लगी होगी, वीडियो गर अच्छा लगा है, तो वीडियो को लाइक करना, share करना, subscribe करना, आप लोगो धेर सारा पर, फिर में मिलूंगी, next वीडियो में, आप लोग खुश रहो और अपना क्यार राको, bye!